आज मैं बहुत आनंदित हूं। Praise the Lord. आज मैं बहुत खुश हूं क्योंकि यीशु मसीह का जन्मदिन मना रहा हूं। आज मैं जिंदा हूं ताकि यीशु मसीह का जन्मदिन मना सकूं। हालेलुया। हम जो है क्रिसमस जो है क्यों मनाते हैं? हालेलुया। और कैसे मनाएं? बहुत सारे लोग जो है क्रिसमस मनाते नहीं है। वो कहते हैं कि क्रिसमस मनाने की जरूरत नहीं है, अपने बच्चे का बर्थडे मना सकते हैं, अपने मम्मी पापा भाई बहन सबका बर्थडे मना सकते हैं, लेकिन वो प्रभु यीशु मसीह का बर्थडे मनाते नहीं है। जिस परमेश्वर ने अपना इकलौता बेटा हमारे लिए दिया उसका बर्थडे वो मनाते नहीं। बड़ी दुख की बात है। वो कहते हैं कि बाइबल में कहाँ लिखा है कि 25 तारीख को प्रभु यीशु मसीह का बर्थडे था, ऐसा कहीं लिखा नहीं है। सच में सही बात है। लेकिन जब एक दिन कोई ना कोई हमें प्रभु यीशु मसीह का बर्थडे मनाते तो आप 25 नहीं मनाते तो 26 मनाओ, 27 मनाओ, 28 मनाओ, 31 मनाओ, एक मनाओ, कोई भी दिन ले लो, और प्रभु यीशु मसीह का बर्थडे मनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। Praise the Lord. वह खुदा का बेटा प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए इस दुनिया में आया, तो हमें प्रभु यीशु मसीह का बर्थडे मनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और इसलिए जो है उनकी ये सारी जो बातें हैं मैं मानता नहीं हूं, और यीशु मसीह का बर्थडे हमें मनाना है। अगर हम अपने बच्चों का बर्थडे मनाते हैं, घर के जो है सदस्यों का बर्थडे मनाते हैं, तो पता नहीं कौन सी शिक्षा आ गई है कि यीशु मसीह का बर्थडे नहीं, नहीं मनाना। जरूर मनाना है। हालेलुया। जरूर उत्सव मनाना है, आनंद उत्सव, जय उत्सव, महा उत्सव होना है। हालेलुया। और कितनी खुशी की बात है कि जब हम हालेलुया प्रभु यीशु मसीह का बर्थडे मनाते हैं तो प्रभु परमेश्वर की आशीष हालेलुया आती है। परमेश्वर पिता भी देखता है कि हम यीशु मसीह का बर्थडे कैसे मना रहे हैं। Praise the Lord. Yes. तो पहली बात हम जो है हम दे, मैं देखूंगा और मैं आपको बताऊंगा कैसे हमें जो है प्रभु यीशु मसीह का बर्थडे कैसे मनाना है, आनंद के साथ, जय उत्सव के साथ। बोलिए, आनंद के साथ, जय उत्सव के साथ। हमें प्रभु यीशु मसीह का बर्थडे कैसे मनाना है? आनंद के साथ। दुख के तो, हाँ, दुख के तो बहुत सारे कारण हैं, गम के तो बहुत सारे कारण हैं, और डिप्रेशन के तो बहुत सारे कारण हैं, लेकिन उनको हम जो है हमें टच नहीं कर रहे थे। हमको हट जाओ, आज मेरे आनंद का दिन है। Hallelujah, praise the Lord. और हम आनंद, बाइबल में लिखा है कि आ, कितनी सुंदर बात की जो है वे उस तारे को देखकर, बाइबल में मत्ती दूसरे अध्याय का 10 वचन जो है उस तारे को देखकर वे अति आनंदित हुए। और ये आनंद देने वाला कौन है बताएं प्रियो? ये आनंद देने वाला प्रभु परमेश्वर है। बाइबल में हमने संडे को देखा था कि कैसे उन्होंने आनंद में, परमेश्वर ने उन्होंने, वे बहुत आनंदित हुए क्योंकि परमेश्वर ने उनको आनंद से भर दिया था। हालेलुया। जब तक ये आनंद जो है आता, कैसे आता ये आनंद? जब आप यीशु मसीह के साथ रहेंगे तभी आनंद आएगा। बहुत सारे लोग जो है बहुत सुंदर सुंदर कपड़े पहनते हैं, बहुत सुंदर सुंदर कपड़े पहनते हैं, तब उनको लगता है कि बहुत अच्छा क्रिसमस मनाया गया। बहुत अच्छे सुंदर से जो है सजाते हैं और उनको लगता है कि बहुत अच्छा क्रिसमस मनाया गया। बहुत अच्छा पकवान बनाते हैं और खाते हैं और उनको लगता है कि बहुत अच्छा क्रिसमस मनाया गया। प्रियो, ये खाने पीने और पहनने में ये क्रिसमस नहीं है। ये क्रिसमस जो है प्रभु यीशु मसीह के साथ रहने में है। Praise the Lord. प्रभु यीशु मसीह को समय देने में है। आज मैं एक प्रश्न पूछना चाहता हूं, चर्च में आने के पहले किस कौन कौन, झूठ मत बोलना, कौन कौन जो है बाइबल पढ़ के आए? देखो कितने कम लोग थे जो बाइबल पढ़ के आए। और अब जो है मैं आपको ये नहीं पूछूंगा अपने आईने के सामने कितनी देर खड़े रहे आप, क्योंकि आप तो बहुत सुंदर लग रहे हो। और हालेलुया, अच्छी बात है, लेकिन उसके साथ साथ हमें यीशु मसीह को समय देना चाहिए। यीशु मसीह को समय देना ये हमारे लिए जो है आनंद कैसे आएगा? आनंद प्रभु यीशु मसीह के साथ रहने के द्वारा आएगा। अगर हम यीशु मसीह के साथ नहीं है तो चाहे कितना भी आनंद आनंद करते रहो, आपको आनंद नहीं मिलेगा। हबक्कूक की किताब उसका तीसरा अध्याय और उसके अठारह जो है सत्रह वचन से लेके मेरे पीछे बोलिए, क्योंकि चाहे अंजीर के वृक्षों में फूल ना लगे, ना दाखलतों में फल लगे, जलपाई के वृक्ष से केवल धोखा पाया जाए और खेतों में अन्न ना उपजे और भेड़शालाओं में भेड़ बकरियां ना रहे, ना थानों में गाय बैल हो, तो भी मैं यहोवा के कारण आनंदित और मगन रहूंगा और अपने उद्धारकर्ता परमेश्वर के द्वारा अति प्रसन्न रहूंगा। हमें प्रसन्नता रहने का कारण क्या है? किसके द्वारा हम प्रसन्न रह सकते हैं? परमेश्वर पिता के द्वारा। हमारे पास चाहे पैसा ना हो, हमारा चाहे तनख्वाह ना हुआ हो, हमारा चाहे कोई भी ऐसी परेशानी हो, लेकिन हम जो है जो है डिप्रेशन में नहीं जाएंगे। आज का दिन यहोवा ने बनाया है, हम इसमें आनंदित हो, आनंदित हो। मैं यहोवा के कारण आनंदित और मगन रहूंगा। मेरे पास एक ही कारण है आनंदित रहने का, और वो यहोवा। मेरे पास एक ही कारण है आनंदित रहने का, इधर लिखा है अपने उद्धारकर्ता परमेश्वर, उद्धारकर्ता परमेश्वर के द्वारा मैं प्रसन्न रहूंगा। Praise the Lord. तो आज यहाँ पे आपके पास हो सकता पैसा हो या ना हो, हो सकता आपने घर सजाया हो या ना हो, हो सकता आपने नए कपड़े पहने हो या ना हो, लेकिन आपके पास एक बात होनी चाहिए, यीशु मसीह होना चाहिए। क्रिसमस में आनंद देने वाला यीशु है। Hallelujah, praise the Lord. दूसरी बात हम देखेंगे कि क्रिसमस में हमें दान देने की आवश्यकता है। हमें प्रभु, हर मसीह को प्रभु दानी बनाता है। Praise the Lord. Yes, जितने भी अमीर लोग हैं वह सब कंजूस है, कंजूस कंजूस कंजूस। जितने अमीर होते जाते हैं उतने कंजूस हो जाते हैं, लेकिन जितने ज्यादा मसीह के साथ आते हैं वे दानी बन जाते हैं। Praise the Lord.
दानी बन जाते हो। उनके उनके हृदय में दान देने की इच्छा उत्पन्न होती है। परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना डैश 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 दे दिया, अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। Praise the Lord. अंग्रेज लोग आते थे और वो हमेशा देते थे ईसाई लोगों को, दे लो, ये खाओ, वो खाओ, ये बटर लो, ये चीज लो, ये गेहूं लो, वो लो, वो लो। अभी अंग्रेज लोग नहीं है, अभी जो है अभी मसीह लोगों के द्वारा मसीह लोग जो है उन्होंने क्या कर लिया है, वो देने की आदत ले ली है। देना, देने वाला देता जाए, लेने वाला लेता जाए, देने वाला देता जाए, लेने वाला लेता जाए, लेते लेते लेने वाला देने वाला का हाथ भी ले ले। ये हमारे बचपन में हमारी मराठी में जो है ये कविता थी। तो इसका मतलब आप समझ लो, इसका मतलब ये कि देने की आदत ले ले। Praise the Lord. हाथ तोड़ के नहीं लेना, लेकिन जो है वो क्या करना है, वो आदत लेनी है, देने की आदत लेनी है। Praise the Lord. और कैलवरी कलीसिया के लोगों को हमने देने की आदत लगाई है। वो दशवांश देते ईमानदारी से, वो गरीबों को देते हैं ईमानदारी से, वे गरीबों को भोजन खिलाते हैं, क्योंकि हम ये सिखाई, हालेलुया, ये सच्चा सिखाई जो है वो दिया जाती है। Praise the Lord. Yes, Bible में लिखा है जब उन्होंने प्रभु यीशु मसीह का दर्शन लिया तो वो खाली हाथ नहीं गए। पुराने नियम में लिखा है यहोवा के सामने छूछे हाथ ना जाना। ओ प्रेज the Lord, छूछे हाथ ना जाना, क्योंकि परमेश्वर ने तुझे आशीष दिया है, जैसे तुझे आशीष दिया उसके अनुसार तू परमेश्वर को देना। हालेलुया। और परमेश्वर, और वो जो महिला जिसने अपनी सारी की सारी जो है कमाई उसमें डाल दी थी, बाइबल में लिखा है कि बहुत सारे लोग जो है तो रोई बजा के देते थे, लेकिन इस महिला ने गई और उसने अपनी जो वो डाल के ऑफरिंग बॉक्स में डाल के वो आ गई। उतने में प्रभु यीशु मसीह उसके हालेलुया दान से प्रसन्न हुआ। Praise the Lord, hallelujah. और कहा कि इस महिला ने जो दिया है वो सबसे ज्यादा दिया है। प्रभु यीशु मसीह हालेलुया आपके जो है वो अंक या कितना रकम को नहीं देखता, परमेश्वर आपके त्याग को देखता है। कितने त्याग पूर्ण रीति से आप देखते हैं। Hallelujah, praise the Lord. कोई कह रहा प्रभु प्रभु जी मेरे पास तो मेरे पास जो है इतनी बहुत सारी सैलरी है, जो है एक लाख दो लाख की सैलरी है, लेकिन ये दस रुपए बड़े त्याग पूर्ण रीति से दे रहा हूं, <laughs> चलेगा क्या? <laughs> प्रभु का कौन सा त्याग है तेरा, ये कौन सा त्याग है तेरा ये? प्रभु बड़े त्याग से दे रहा हूं। अच्छा, तो मैं त्यागपूर्ण रीति से मैं भी सैलरी देता हूं तुझको। <laughs> हालेलुया। प्रिय प्रियो, जब हम प्रभु को देते हैं पूरे खुले दिल के साथ देते हैं, और जब हम देंगे तो प्रभु की आशीष हमारे जीवन के ऊपर आएगी। मत्ती रचित सुसमाचार उसके हम पढ़ेंगे छठवें अध्याय में, बहुत सुंदर रीति से वचन यहाँ पे बताया जाता है। और यहाँ पे लिखा है, सावधान रहो, तुम मनुष्य को दिखाने के लिए अपने धर्म के काम ना करो, नहीं तो अपने स्वर्गीय पिता से कुछ भी फल ना पाओगे। इसलिए जब तू दान करे तो अपने आगे तुरही न बजवा, जैसे कपटी और सभाओं में और गलियों में करते हैं, ताकि लोग उनकी बढ़ाई करें। मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि वे अपना प्रतिफल पा चुके। परंतु जब तू दान करे तो जो तेरा दाहिना हाथ करता है उसे तेरा बायां हाथ भी जानने न पाए, ताकि तेरा दान गुप्त रहे, ताकि तेरा दान गुप्त रहे, तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा। हालेलुया। परमेश्वर का प्रतिफल मैं देख रहा देख रहा हूं लोगों के जीवनों में। Praise the Lord. बहुत सारे लोगों के जीवनों में प्रभु का प्रतिफल है। हम किसी को जबरदस्ती नहीं करते कि आप जय दशमांश लाओ, दशमांश लाओ, दशमांश लाओ, लेकिन हम लोगों को देखते हैं कि कैसे उनका जो है आशीषें बढ़ते जा रही है, उनके घरों में आशीषें बढ़ते जा रही है, कैसे उनको प्रभु घर दे रहा है, कैसे उनको प्रभु आशीष दे रहा है। हालेलुया। तो क्रिसमस के समय में हमें हालेलुया सिर्फ अकेला खाना, बिरयानी बना के खाना नहीं, किसी को भी बुलाओ आप, किसी गरीब को बुलाओ। हालेलुया। पास्टर को तो बुलाता ही है आपको। और धन्यवाद आपने जो सुंदर से केक और जो सुंदर सुंदर चीजें हमको खिलाई और खिलाने वाले भी है, धन्यवाद उसके लिए। हालेलुया। लेकिन प्रभु परमेश्वर का वचन बताता है कि हमें दानी बनना है। बोलिए दानी बनना है। यस, गरीब लोग दानी बन सकते हैं, है ना। और गरीब लोगों को ही सुसमाचार सुनाया जाएगा, और गरीब लोगों को ही जो है दानी। हालेलुया। हमारे चर्च में जो भी आशीषें आई है वो ज्यादातर जो है वो गरीबों से आई है। Praise the Lord. Yes. और प्रभु आशीष देता है, और प्रभु अमीर अमीरों को भी अमीरों को भी और अमीर बनने की ताकत देता है जब वो प्रभु को देते हैं। हालेलुया। और हमारे कलीसिया के सब लोग हालेलुया बड़ी ईमानदारी के साथ प्रभु को देते हैं। प्रभु का धन्यवाद हो। तो जो है हम देखते हैं कि कैसे मनाएं, आनंद के साथ मनाएं। बोले आनंद के साथ मनाएं, दान के साथ मनाएं। तीसरी बात जो है प्रभु यीशु का दुख स्मरण करके मनाएं। Praise the Lord. Yes. एक महिला, मैंने आपको पहले बताया था ये बात, एक जो है काम करने वाली एक जो है छोटी सी लड़की थी जो बड़ी हो गई थी उसी घर में, और वो काम करती थी, काम करती थी। एक दिन क्या हुआ, उसकी मालकिन बहुत अमीर थी और वो अकेली थी और वो मर गई। और मरने के बाद में जो है, मरने के पहले उसने अपनी उस काम करने वाले से कहा कि देख बेटा, मेरा तो कोई नहीं इस दुनिया में तेरे सिवा, और इसलिए मैं तुझको ये पैसा देती हूँ। और जो है उसने दो महीने की सैलरी उसको दे दी, बोले पैसा देती हूँ और एक कागजात जो है वो संभाल के रखना, और जो है इनको जो है ये करना नहीं। उन्होंने कहा ठीक है मैडम, मैं संभाल के रखूंगी। और वो मर गई। और वो दो महीने तक जो है वो खाती पीती रही। दो महीने के बाद में उसकी भूखमरी शुरू, क्योंकि पैसा है नहीं।
उतने में उसके रिश्तेदार उसके पास आए, उसने कहा कि क्या करूं, मैं दूसरा काम ढूंढना चाहती हूँ और जो है कर्जा लेना चाहती हूँ, मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं, फलाना फलाना। उसने कहा तुम्हारी मालकिन ने क्या दिया तुमको? उसने कहा दो महीने की सैलरी दी और उसके बाद में मर गई वो। और उसने कहा कागज संभाल के रख, पता नहीं कौन से कागज। उन्होंने कहा कागज देखा तो उसके जो रिश्तेदारों ने कहा अरे तू कितनी मूर्ख है, क्या ये सारी बिल्डिंग और जितने सारे बंगले जो हैं उस महिला के तेरे नाम पे हुए हैं और जितने सारे करोड़ रुपए वो तेरे नाम पे कर दी गई है और तुझे क्या करना है, सिर्फ जाके ये पेपर दिखाना है, अपने बैंक बनाना है, बैंक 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 जो है बैंक का जो है खाता खोलना है और उसमें सारे पैसे आएंगे, करोड़ों रुपए, तू बहुत अमीर है। क्या है अमीर, मैं तो भूखा मर रही थी यहाँ पे, मुझे पता ही नहीं था। क्योंकि तुझे पता नहीं था। परमेश्वर के लोगों, प्रभु यीशु मसीह ने हमारे लिए यही किया। हालेलुया। वो प्रभु यीशु मसीह आया, अपनी भर जवानी में प्रभु यीशु मसीह मारा गया और यीशु मसीह के दुख को स्मरण करना है और उसकी सारी बलिदान की आशीषों का एंजॉय करना है। ताली बजाओ प्रभु के लिए। हालेलुया। <laughs> जो चर्च में आएगा वो अमीर बनेगा। Praise the Lord. क्योंकि बाइबल में लिखा ही है, प्रभु यीशु मसीह कहता है कि हालेलुया, परमेश्वर का अनुग्रह जानते हो कि वो धनवान होने के बावजूद कंगाल बना था कि उसके कंगाल हो जाने के द्वारा तुम धनी हो जाए। Hallelujah, praise the Lord. ये परमेश्वर की वाचा है। जो बीमार है हम गारंटी देते कि वो बीमारी दूर हो जाएगी, क्योंकि यीशु के कोड़े खाने के द्वारा आप चंगे हो गए। हालेलुया। आपकी गरीबी उठा ली, आपकी बीमारी उठा ली, आपका श्राप उठा लिया। बस आपको यीशु मसीह की दुख को स्मरण करना है और उसकी सारी आशीषों को एंजॉय करना है। हालेलुया। और वो महिला जो जो है भूखी मर रही थी, वो फटाफट उसने अपने खाते खोल के फटाफट सारे पैसा उसमें आ गया और चैन आराम से बंगले में रहने लगी, क्योंकि उसके पास बहुत सारा पैसा आया था। Praise the Lord, hallelujah. प्रभु यीशु मसीह की दुख को स्मरण करिए प्रियो और एंजॉय करिए सारी ब्लेसिंग्स। प्रभु परमेश्वर आपको आशीषित करेगा। फिर हालेलुया जो है अगली बात जो है, आपको प्रभु यीशु मसीह का ये बड़ा दिन कैसे मनाना है? पवित्र मनाना है, पवित्रता के साथ मनाना है। Praise the Lord. आप कितने भी मनाएंगे, कितने भी नाचेंगे, कितने भी गाएंगे और कितने भी अच्छे कपड़े पहनेंगे, लेकिन अगर आपका मन साफ नहीं है, आपने तो घर को साफ करा है, सारे अच्छी तरह रंग वगैरह लगा दिया है, घर साफ कर दिया, चर्च साफ कर दिया, सारे साफ कर दिया, लेकिन मन मन तो साफ होना चाहिए। हालेलुया। आपकी कड़वाहट दूर होनी चाहिए। आपने एक दूसरे को माफ करना चाहिए। क्रिसमस मनाना है तो प्रभु की आशीष तब आएगी जब आप माफ कर देंगे। हालेलुया। बहुत सारे ऐसे परिवार है जिनके पति अपने पत्नी को माफ नहीं कर पा रहे हैं और पत्नी अपने पति को माफ नहीं कर पा रहे हैं, माता पिता बच्चों को माफ नहीं कर पा रहे हैं, बच्चे माता पिता को माफ नहीं कर रहे हैं। हालेलुया। क्रिसमस का दिन ऐसा सीजन होना चाहिए कि सब एक दूसरे को माफ करके फिर से एक नई जिंदगी की शुरुआत करें। हालेलुया।
Praise the Lord. Bible में लिखा है, प्रभु को वचन देता था कि आज तुम अपने आप को शुद्ध करो क्योंकि कल परमेश्वर यहोवा तुम्हें मिलने के लिए तुम्हारे पास आने वाला है। हालेलुया। और सच में प्रभु आता था। वे लोग जो है यहाँ तक कि कपड़े भी धोते थे, अपने आप को साफ करते थे। लेकिन अभी हमें, हमें तो जो है कपड़े सिर्फ धोने की जरूरत नहीं है, लेकिन हालेलुया हमें अपने दिल को धोने की आवश्यकता है। Praise the Lord. हमारे मन की कड़वाहट, हमारे मन का बुरा विचार और हमारी गांठें और हमारी बुरी बातें सब हटा दो। हालेलुया। माफी दो और माफी लो। Praise the Lord. बहुत सारे लोग क्रिसमस कैसे मनाते पता है? आज का दिन यह है 25 दिसंबर, दुनिया में, सारी दुनिया में सबसे ज्यादा शराब आज ही के दिन बेची जाती है। आज ही के दिन सबसे ज्यादा एक्सीडेंट होते हैं, क्योंकि उनको बड़ा दिन कैसे मनाना है पता नहीं है। आज आपको मालूम चल गया कि बड़ा दिन कैसे मनाना है। कैसे मनाना है बड़ा दिन? पहली बात आनंद के साथ, दूसरी बात दान देने के द्वारा, तीसरी बात प्रभु यीशु मसीह का दुख सहन करके प्रभु यीशु के बलिदान के सारी आशीषें एंजॉय करने के द्वारा हम बड़ा दिन मनाए। हालेलुया। कोई अपने आप में डिप्रेशन में ना जाए। हालेलुया। वो डिप्रेशन को भी प्रभु बदलने वाला है। यूसुफ की जेल को बदल के उसको पंत प्रधान बना दिया। हालेलुया। यूसुफ कभी डिप्रेशन में नहीं गया क्योंकि उसमें उत्तम आत्मा थी। हालेलुया। आज हर एक डिप्रेशन की आत्मा यीशु के नाम से दूर हो जाए और हालेलुया दुखों को स्मरण करके, प्रभु यीशु के दुखों को स्मरण करके उनके सारे बलिदान की आशीषें एंजॉय करना। और फिर बाद में तीसरी बात यह मैंने बताई, और चौथी बात यह है कि लोगों को प्रचार करके हालेलुया ये सुंदर बड़ा दिन मनाना है। Praise the Lord. Bible में लिखा है राजा की किताब में कि वहां पे इजराइल लोगों के विरोध में लोग आ गए और वहां पे एलीशा ने जो है भविष्यवाणी की कि कल इस, इस और वहां पे जब भविष्यवाणी का पहले वहां पे उस नगर में जब भूखमरी हो गई, वहां पे लोग खाने, खाने के लिए परेशान हो गए, खाना बाना सब बंद हो गया। लेकिन पर सब लोग प्रार्थना करने लगे, क्या करे क्या करे क्या करे। एलीशा ने जो है एक भविष्यवाणी की, कल भरपूर भोजन यहाँ पे मिलेगा, कल यहाँ पे गेहूं मिलेगा, यहाँ पे सब कुछ मिलेगा। तो एक राजा के साथ बैठने वाला एक जो है बंदा था, उसने कहा है, ऐसा कभी हो सकता है? कभी नहीं होगा ऐसा। प्रभु के दास ने कहा तू उसमें से खाएगा नहीं, तू जो है देखेगा लेकिन खाएगा नहीं। और हुआ भी ऐसे, जब हुआ ऐसा कि जो है परमेश्वर, देखो परमेश्वर अपने लोगों के लिए लड़ता है। बोलिए परमेश्वर अपने लोगों के लिए लड़ता है। बोलिए परमेश्वर मेरे लिए लड़ रहा है, परमेश्वर मेरे परिवार के लिए लड़ रहा है ताकि मुझे विजय मिले। तो इजराइल लोगों के विरोध में जो लड़ रहे थे, उन्होंने उस नगर को पूरा घेराबंदी करके रखा था, पता नहीं छह महीने से। और वो उनको ना खाना मिलने दे रहे थे, ना खाना जो है, सब लोग भूखे मर रहे थे। और उस समय में जब परमेश्वर ने कहा कि मैं करूंगा, क्या करूंगा, देखो मुझे पता है क्या करना है, लेकिन मैं इनको खाना खिलाऊंगा। और रात के समय में क्या हुआ कि जो है उन सारे शत्रुओं के कानों में आवाज आ गई कि घोड़े आ रहे हैं, धकड़का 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 धकड़का, बाइबल में लिखा है। और जब घोड़े आ गए उनको लगा कोई रे बाप रे, इन इज़राइल लोगों ने हमारे विरोध में कोई लाए हैं, भागो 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 भागो। बाइबल में लिखा है अपने तंबू डेरे सोना चांदी सब कुछ जो छोड़ छाड़ के जैसे भागे वो वो सब भाग गए। लेकिन वहां पे चार कोढ़ी थे, उन्होंने कहा क्या बात है, सोने पे सुहागा, इतने दिन हम भी भूखे मर रहे थे, चलो खाते हैं यार। उन्होंने खाया, एक तंबू में गए, दूसरे तंबू में खाते रहे खाते रहे, सोना भी जो है भी सब कुछ छिपा के रखा। लेकिन उन्होंने कहा देखो ये सुसमाचार सुनाने का दिन है। हालेलुया। क्रिसमस कौन सा दिन है? ये सुसमाचार सुनाने का दिन है। यदि हम शांत रहे तो परमेश्वर हमें दंड देगा। फिर परमेश्वर के लोगों, क्रिसमस ये दिन और हमारे हर एक दिन सुसमाचार सुनाने का दिन है। हालेलुया। लोग भूखमरी में मर रहे हैं, लोग बीमारी में हैं, लोग गरीबी में हैं, लोग श्राप के नीचे हैं, लोग हॉस्पिटल में हैं, लोग मर रहे हैं, लोग जो है रो रहे हैं। ये सुसमाचार सुनाने का दिन है। और जब वो चार जाते हैं और बताते हैं, हे सब लोगों, प्रभु के लोगों, जो है जो है शहरपनाह का दरवाजा खोलो क्योंकि शत्रु भाग गए हैं। उनको पहले विश्वास नहीं हुआ, लेकिन जब उन्होंने विश्वास किया तो सच में और इतने सारे लोग आ गए कि जिसने कहा था कि प्रभु ऐसा कभी कर नहीं सकता, वो तो देख रहा था कि कितने जबरदस्त रीति से लोग जा रहे जा रहे, लेकिन वो लोगों के पैरों के नीचे आके मारा गया। उसने देख लिया कि इतना सस्ता गेहूं हो गया है, इतना सब कुछ सस्ता हो गया, क्योंकि वो गए और खींच के लाए और सारी लूट उन्होंने ले ली। और परमेश्वर ने अपने लोगों को बचाया। परमेश्वर अपने लोगों के लिए लड़ता है। हालेलुया। क्रिसमस मतलब लोगों को प्रचार करना है। Praise the Lord. आप घर में जाके प्रभु का प्रचार करना, लोगों को बताना, आप जाते जाते लोगों को सुनाना, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने हमको हालेलुया ओ बड़ा जो है काम दिया है। ये जिम्मेवारी प्रभु के लोगों की है कि उनको बताना है कि पापों की क्षमा हो सकती है, बीमारी दूर हो सकती है, गरीबी दूर हो सकती है। प्रियो, हमारा प्रभु यीशु मसीह कैंसर से ठीक कर सकता है, एड्स से ठीक कर सकता है, हर ट्यूमर से, हर बीमारी से हमारा प्रभु यीशु मसीह ठीक कर सकता है। ये प्रचार करना है। Hallelujah, praise the Lord. यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो दुष्ट आत्मा से भरे थे, लेकिन प्रभु यीशु मसीह के आने के बाद उनकी जिंदगी बदल गई। हालेलुया। जिंदगी मेरी बदल गई जब से यीशु तू मेरे जीवन में आया है। तो यहाँ पे हम समाप्त करते हैं। पांच बातें मैंने बताई। हालेलुया। कैसे मनाए? आनंद के साथ मनाए। बोले आनंद के साथ मनाए, दान देने के द्वारा मनाए, पवित्रता के साथ मनाए, और अपने दुखों को, प्रभु यीशु के दुखों को स्मरण कराए, हम स्मरण करें यीशु के दुखों को, हम स्मरण करें और उसके फायदे अपना ले और उन फायदों को एंजॉय करें। ये चौथी बात। और जो है बड़ा दिन लोगों को प्रचार करके मनाए। हालेलुया। प्रभु आपको आशीषित करे। प्रभु यीशु मसीह त्योहार के दिन एक बार अड़तीस साल से जो बीमार था उस व्यक्ति के पास गए और सब लोग जो है उत्सव मना रहे थे, लेकिन प्रभु यीशु मसीह उन बीमारों के पास गया और वहां पे उसको चंगा कर दिया। हालेलुया। हम गरीबों के पास भी जाए और बीमारों के पास भी जाए। आइए हम सब खड़े हो जाएंगे अपनी जगह पे। तो आइए हम प्रार्थना करेंगे। मेरे पीछे प्रार्थना करें, अपनी आंखें बंद करके। हे परमेश्वर पिता, मैं धन्यवाद देना चाहता हूं आज के दिन के लिए। मैं सिर्फ प्रभु बड़े दिन का मसीह बनना नहीं चाहता, लेकिन हर रोज मैं मसीह बनना चाहता हूं। हर रविवार मैं तेरे भवन में आना चाहता हूं और शैतान जो मेरे रास्ते रोकता है, यीशु के नाम से उसे मैं दूर करता हूं। हे प्रभु जी, जो तेरे भवन में आता है, जो कलीसिया में आता है, वह अमीर हो जाता है, वो चंगा पा, पाता है, उसकी श्राप दूर हो जाते हैं, उसके बिगड़े काम बन जाते हैं। ऐसे बाइबल में लिखा है। और इसलिए है प्रभु, मुझे हर रोज प्रार्थना करने के लिए, बाइबल पढ़ने के लिए और हर रविवार को तेरे भवन में जाने के लिए मेरी सहायता कर। हे परमेश्वर, तेरी सारी आशीषें मैं एंजॉय कर सकूं, इसलिए मेरी सहायता कर। मैं हे प्रभु जी तेरे दुखों को याद करूं और प्रभु परमेश्वर तेरे बलिदान की सारी आशीषें उनको एंजॉय कर सकूं, इसलिए मेरी सहायता कर। मेरे परिवार का हर एक बच्चा संडे स्कूल में जाए, मेरे परिवार का हर एक व्यक्ति चर्च अटेंड करे, क्योंकि तू हमारे लिए आया और तूने कहा प्रभु जी कि मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। तू अपनी कलीसिया बना रहा है। जो लोग तेरे भवन में आ रहे हैं उनको तेरे राज्य के अरे प्रभु जीवित पत्थर बना रहा है, इसलिए हम धन्यवाद देते हैं। बहुतों के जीवन में जो चमत्कार हुए उन चमत्कारों के लिए धन्यवाद। सारे बंधनों को तोड़ दे, सारी रुकावटें दूर कर, पवित्र आत्मा की आग बरसने दे, पवित्र आत्मा का अभिषेक उतराने दे। इस कलीसिया में आए हुए हर एक जन को तू स्पर्श कर, सारे बंधन तोड़ दे। सिस्टर किरण को तूने चंगाई दी, इसलिए धन्यवाद। ब्रदर राजेश को चंगाई दे प्रभु, यीशु के नाम से चंगाई दे। हम प्रार्थना करते हैं प्रभु जी, तेरी आशीष दे प्रभु। हम प्रार्थना करते हैं हमारे सिस्टर मधुलिका का बेटा अनुग्रह के लिए जो अमेरिका से आज आए प्रभु, हमारे साथ क्रिसमस मना रहे हैं प्रभु जी, उनको आशीष दे प्रभु जी। धन्यवाद यीशु। यहाँ पे आए हुए हर एक जन स्पेशल है प्रभु जी, और हम धन्यवाद देते हैं। हर एक जन को आशीष दे, वे अपना समय निकाल के यहाँ पे आए प्रभु जी, और इसलिए तेरी आशीष हर एक परिवार पर रहे, हर एक जन पे रहे, तेरा अनुग्रह रहे। हमारी प्रार्थना है आज जो बीमार है यीशु के नाम से चंगे हो जाए, यीशु के कोड़े खाने से चंगे हो जाए, यीशु के कोड़े खाने से चंगे हो जाए। जो जो बीमारी हॉस्पिटल में ठीक नहीं हो सकती वे कैलवरी चर्च में ठीक होती है। ऐसे बहुत बार देखा गया है प्रभु। जो श्राप कहीं और नहीं निकलते वो कैलवरी चर्च में दूर होते हैं। कैलवरी चर्च की प्रार्थना के द्वारा, कैलवरी चर्च की आराधना के द्वारा सारे श्राप दूर होते हैं। पापों से माफी मांगने के बाद तो पूर्ण छुटकारा देता है। हे प्रभु जी, तूने हमारी कंगाली को बदल दिया और तूने हमें अमीर बनाया। धन्यवाद यीशु। हम परमेश्वर के बच्चे हैं, हम सर्वश्रेष्ठ हैं, हम सबसे महान हैं। और जिन जिन बातों में शैतान ने अभी तक हमें पकड़ा है वो सारी बातों को हटाए, रेगुलर रीति से चर्च में आए। इसलिए हर एक की सहायता कर, उनकी आंखें खोल। हे प्रभु जी, उनकी आंखें खोल। कलवरी चर्च के लोग उन चार, चार व्यक्तियों के समान ठहरे जिन्होंने प्रचार किया कि आओ और खाओ और तुम्हारे लिए भरपूर है। और तब इज़राइल लोग आए और छुटकारा पाया। हम धन्यवाद देते हैं प्रभु जी। प्रभु हर एक जन जैसे अपने अपने घर जाते हैं, यीशु का प्रचार करें, यीशु की सेवा करें, यीशु की महिमा करें, सारे बंधनों को तोड़े, सारे रुकावटें दूर करें। धन्यवाद यीशु, तूने आज हमें प्रचार करने के लिए कहा है, प्रचार करने के लिए मदद कर, यीशु के नाम से मांगते हैं। हे प्रभु जी, ये बड़ा दिन सबको आनंद देने वाला ठहरे, सारे बंधन तोड़ने वाला ठहरे। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमेन आमेन। प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, परमेश्वर पिता का प्रेम और पवित्र आत्मा की संगति हम सबों के साथ, खास करके कलवरी परिवार के साथ, यहाँ पे उपस्थित हर एक व्यक्ति के साथ आज से लेके प्रभु यीशु मसीह आने तक बनी रहे। आमेन आमेन, हालेलुया।